यह देखो भाई यह ट्रेन काफी ज़्यादा लंबी थी हमें इस साइड आना था तो सभी लोग नीचे से क्रोज करने है देख सकते हैं यह आलत हुई आमीर हमारी वाटरफॉल देखने तो आये थे हम खुशी-खुशी देखो सभी लोग नीचे से क्रोज करने है हेलो गाइज वेलकम टू ए न्यू वीडियो आपको पता है कि पिछले तीन-चार दिनों से मैं नोर्थ गुआ में ही था आपने वीडियो देखी आपको मैंने सब वीडियो दिखाई आज दिन आ गया है कि साउथ होल्ड साउथ गुआ को एक्स्प्लोर करने का तो मैंने एक क पार इसलिए रेंट करी है क्योंकि यहां से जो साउथ गुआ है नोर्थ गुआ से वो लगबग 50 किलोमेटर के आसपास पढ़ जाता है अगर मैं बस में जाओंगा तो इतने दख्या खाने पड़ेंगे 300-400 रुपे लग जाएंगे और यहां पर एक वोटरफोल है जो आप आपको बता भी देंगे कि गाड़ी कैसे रेंट करते हैं तो गाड़ी मैंने रेंट किया है मैंने जिस बंदे से स्कूटर रेंट किया था आपको दिखाया था मैंने तो मैं दोनों का नमबर डाल दूँगा जिससे गाड़ी रेंट कर सकते हैं और वहीं से स्कूटर रेंट तो अभी चलते हैं और बाकी चीजे माँ आपको बताऊंगा और स्कूटर के लिए मेर से किसी ने कोई सेक्योटी नहीं ली थी तो आपको दोनों नमबर डाल दूँगा बंदा काफी जद अच्छा है लोयल है आप इनी से रेंट कर लेना आपको कोई फ्रोड बगारा करने का कोई मतलब कि कोई भी बंदा आपके साथ फ्रोड नहीं करेगा तो इनी से आप गाड़ी एरेंट कर लेना और मेरा नाम लोगतर डिसकाउंट भी मिल जाएगा ये देख सकते हो ये कार है मेरी नमबर देख लो 3131 नमबर मिला है ठीक है अच्छी कंडीशन में है पैट्रोल गाड़ी है नोर्मल है अगर आप महिंगी लोगे पंदरा सुर्पे में आपको नहीं गाड़ी मिलेगी हजार में आपको पुराना मोडल मिलेगा ये देखो भाई अभी मैं ओल्ड गवा के अंदर आ गया हूं यहां पर एक म्यूजियम और चर्च है वह देखने आया हूं मैं देखाता हूं आपको काफी जदा बड़ा दूर से दिख रहा हूं तो मैंने गाड़ी को इस साइड लेफ्ट में ले लिया था कि वह भी देख ले मैं गाड़ी दूर आए है गाड़ी रेंट की है तो फिर वह भी देख ठरी चलते हैं आपको भी यह देखो कि राइट साइड में आपको दिख रहा हूं तो यह बड़ी सी बिल्दिंग दिख रहे हैं यह अभी मैं बिल्कुल इस चर्च के अंदर आ गया हूं जो चर्च मा आपको दिखा रहा था यहां पर कुछ रूइन्स पड़े हैं पत्थर वगारा काफी सुन्दर पत्थर है इन पर जो बनाई हुई है ना हाथ से चीज़ें यह देखो यह काफी सुन्दर है यह देखो यह चीज़ें काफी ज़्यदा पत्थर है लेकिन अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूं यह देखो आप देख रहान हो जाएंगे मील स्टोन ऑफ गन पाउडर यह देखो यह जो पत्थर जैसे आपने घर में चक्की बगएर देखी होगी तो यह दो पत्थर है दो पत्थरों को यह गुमाते हैं और बीच में इसमें गन पाउडर डालते हैं तो उसको क्रश करते होंगे यह देखो यह कितना बड़ा पता नहीं क्या चीज है देखने म जबर्दस लग रहा है ऐसे ruinS हो नहीं तब ही बंदे को देखने में मज़ा आता है कई बार क्या होता है कि सिर्फ यह देखो जैसे सामने पत्थर पड़े ना ऐसे पत्थर पड़े होते हैं और कहते हैं कि यह रूइन्स है और वो चर्च देखो कितना जबरदस्त लग रहा है बिल्कुल ओल्ड स्टाइल वाला चर्च इसको अगर रेनोवेट कर देंगे तो मज़ा आजेगा यहां पर काफी ज्यादा बड़ा चर्च आप देख सकते हो यहां पर एक म्यूजियम भी है मेरुको आपको बता यह म्यूजियम में कोई इंट्रेस्ट नहीं है सिर्फ 10 और डिकेट आप जाना चाहो तो जा सकते हो और सामने एक वहां पर भी चर्च है वह भी काफी ज़यदा सुन्दर उसमें थोड़ी देर बाद में चलेंगे यह देखो अभी मैं वाटरफोल की दरफ जा रहा हूं लेकिन रास्ता देखो आप बिल्कुल जंगल के बीच में से मज़ा आ रहा है यहां पर ड्राइव करने का बढ़िया गाने जल रहे हैं और साथ में ड्राइव करो अच्छी जगा हैं बिल्कुल गवा इतना सिटी इत अच्छी नहीं थी लेकिन आपको मज़ा आजेगा देखकर बिल्कुल इस जो वाटरफोल है जिस पर मैं जा रहा हूं इस पर जरूर जाना रास्ते में आपको मज़ा आजेगा गाड़ी रेंट कर लेना या चाहिए स्कूटर पर थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि सीन पर किलोमेटर पड़ जाता है यह तो गाड़ी रेंट कर लेना तो पड़िया आपको रास्ते का मज़ा आएगा और साथ में वोटरफोल देखने को मिलेगा अब बताओ ना मतलब कि इसने बोलाया आपको नहीं जा सकते हैं कैसा है मालूम नहीं मतलब कि आप कोई लिख बारी चलती है ठीक है बाकी का जो चार मेना आए बारिस में अब एक तो पैदल चलो और एक तो हम लोग अभी इलिगर ट्रें से लेके जाते हैं तो जाना आप डिसाइब नहीं पर आप गाड़ी लेके चले जाते हैं तो क्या हो जाएगा इधर से सीधा इधर से सीधा इध तो अब ट्रेन यार मेंगी बहुता है बारासो सस्ती कर लो भाई यार खोड़ी अइसे बात बोलो अधे बाजयो मिले तो ठीक है ओके बाई थेंक्यू मैं वीडियो बनाता हूं यूट्यूब पर इसलिए दिखा रहा हूं कितना बना तो मैं किसे दरता नहीं डरने की बादनी वैसे लोगों को बता चले ना कि हम जैसे बना देखे आ गए फिर बाकी लोग भी आ जाएं बना देखे तो फिर कौन से कौन से महिने में नहीं आ सकते समर सिजन जब तक बारिश ने तब तक जब तक जब बारिश चालुई है अच्छा बारिश शुरू हो गया बंद ठीक है ऊके बाई थेंक्यू हाई मैं चट्रेन चट्रेण चड़ गया हूं यहां पर कुलेलम एकोइस्टेशन है और मैंने कोई टिकेट टूक टूक फिर नी लिया है अच्छा आपने पाने पाने लेलो बया अधर मिलेगा नहीं कितने का है इस का लो लेलो ड़र नहीं मिलता कुछ नहीं झाल झाल यह देखो भाई अभी इसी ट्रेन से मैं उतरा हूँ नीचे और अभी यहां से एक किलोमेटर दूर रहागा वाटरपॉल अभी बारिश में चल कर जाना पड़ेगा यह त्रेन के सच में जन्दनत के बीच में से गुजरती है जो बंदे ने हमसे पैसे लेने से मैंने उनको प माइन बनता है साथी तीन रुपे चलो मैं आपको खोड़ रहा हूँ मैंने का चलो ठीक है थेंक्यू सो मज बढ़ी आलोग है यहां के सच में त्रेन देखो आप बिल्कुल सुंदर लगती है रेन के बीच में से जाती हुई हो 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 बजा आगया सच में यार गोआ ने का आप यासा लग रहा है कि हाँ सच में मैं ट्रेवलिंग कर रहा हूँ जैसे मैं करता होता हूँ इतने दिन तो गोआ में तंग हो रहा था मैं सही बता हूँ देखो यार ट्रेन की पटरी के उपर बज़ेदार यह देखो पिछे भी इंजनाइट अगया देखो बिल्कुल पहाड़ों के बीच में और पटरी के उपर अभी पता नहीं है मैं वापस कैसे जाऊँ है क्योंकि वापस जाने की ट्रेन नहीं है और यह ट्रेन रुकी भी देखो कहां पर है माल गाड़ी जो आएगी वो शायद रुकेगी फिर पता चलेगा देखते हैं माल गाड़ी आती है तो ही वापस जा पाएंगे नहीं तो दिक्कत हो जाएगी यहां फस जाएंगे सारी रात के लिए यह देखो भाई यह आखरी ट्रेन है जो हमें वापस कुलेम स्टेशन पर लेकर जा सकती थी इसके बाद रासुबह की दो वजे ट्रेन है इस ट्रेन में इन्होंने बैठने नहीं दिया है मैं देखो सभी लोग यहां पर खड़े हैं मैं भी नहीं के साथ हूं सब लोग तं यह देखो भाई अभी मैं इस स्टेशन के पास खड़ा हूं वह सामने रेलवे की पठ्रिया है और अभी पता है क्या हुआ हम यह आ तो गए थे लेकिन यहां पर अलाउड नहीं था आना वह बंदा जैसे बता रहा था ना इल्ली के ला जाना तो हम ट्रेन में आगे उस बं पैढल आप इस साइड जानी सकते हैं दो पुलिस वाले होगा है वह हटर भी हर्याना से अच्छे भी बंदे हैं थो दोनों पुलिस वालों लड़ु आगे उनके साथ मूंबई के कुस लोग है वह लड़ु ओ कि तुम हमें जाने कहो नी दे रे खो हमारे यही तो डुटी ह क्योंकि पिछले एक दो दिन से जो ड्राइवर था उस ट्रेन का तो यह लोग इलीगली लोगों को ले के आते थे वाटरफुल देखाने तो उन्होंने लडाई कर ली थी जो ट्रेन का ड्राइवर था तो उसने कंप्लेन कर दी थी तो मेरे को सेक्योर्टी चीह इस स्टेशन तो आज ही इन पुलीस वालों की ड्यूटी लगी थी तो इन्होंने का हमारी ड्यूटी अगर आज भी तुम अगर उस ट्रेन में चड़ गे तो हमारी ड्यूटी तो मतलब की हमारी कम्प्लेन हो जाएगी तो हमारी ड्यूटी का मतलब की हमारी नोकरी का सवाल है तो यह इन सुबहें दो बजे ट्रेन जाएगी तो अब देखो क्या गर सकते हैं यह देखो वेई फाइनली हमें एक ट्रेन में बिठाया जा रहा है अब यह नहीं यह तो कोई पेट्रोलियम वाली गाड़ी इसमें नहीं बिठाएंगे हमें दूसरी साइड पीछे से जो ट्रेन आएगी उसमें बिठाएंगे तो देखो सारे लोग हम कम से कम 20-25 लोग होंग सबी को कारगो ट्रेन में बिठा देंगे अभी यह देखो बाई यह त्रेन काफी जादा लंबी थी हमें इस साइड आना था तो सबी लोग नीचे से क्रोज करते हैं देख सकते हैं यह आलत हुई अमीर हमारी वोटरफॉल देखने तो आये थे हम खुशी खुशी देखते ह लोग नीचे से क्रोज करें देख शाद मेए इस ट्रेन के नीचे से क्रोज करके हम इस पट्री पर पिछे से ट्रopath में भैए ज्यान अ बहाम हम जाओंगे तो सारे लोग ही कट्था हुए हो हैं यह ओर आ तो आयर देख बहा दुशी मेम्रीजेंन देख ना थार्श framework सारे लोग यहां बेट कर रहे हैं वो ट्रेन जो आई थी कारगो वो हमारे लिए रुकी नहीं तो अब रात को दो बजे ही option बचा है तो स्टेशन मास्टर फुल गुस्से में आगा तो तुम्हां यहां आये ही क्यों थे तुम्हें आना ही नीची यह था यह देखो बाई यह स नामने स्टेशन मास्टर का कमरा है हम सभी लोग 50 लोग होंगे कम से कम यहीं फसे हुए हैं कोई बंदा मतलब सही बताऊना स्टेशन मास्टर गुस्से में है जो हर्याना के दो पुलीस वार लेना वो भाई मदद कर रहे हैं पानी पूनी दे रहे हैं या फिर और कमरे में लड़कियों को लेडीज को बिठा रहे हैं लेकिन भाई और जो स्टेशन मास्टर है ना उसने ट्रेन तक नहीं रुकाई यार सामने कारगो ट्रेन मेरे सामने जिस टाइम हम वो ट्रेन नीचे से क्रोस करके दूसरी साइड पट्री भी आय थे ना उसके बाद एक ट्रेन आ जाओ ले जाओ ट्रेन को ऐसी इंडिया में लोग है हम फस गए यार यहां कर तो ऐसा नहीं है कि चले छोड़ दे हमें अभी रात के साड़े साथ हुए है सुबै की दो बज़े की ट्रेन है और चार बज़े हम यहां पर पहुंचे थे चार बीस पे देख लो आप लोगों क बिल्कुल फरक नीबड़ता यार इंडिया में किसी लोगों को हम लोग यहां मर जाएं कट जाए ना तो इनको कोई फरक नीबड़ता ऐसे नहीं कि हारो कार्गो ट्रेन हमें सटिशन पे चोड़ देगी बिठा दो हमें कलते नहीं हम भिटाएं गई इस तरह लेके जारी है तो देखो बिलकुल इंजन के उपर खड़ाओ मैं अवाद भी नी सुनरी होगी आपको देखो आप मेरी सेकल दिख रहे हैं तो आपको यह देखो आप देख सकते हो मैं त्रेन के ऊपर खड़ाओ बिलकुल इंजन के पास और अभी बड़ी मुझकल से ट्रेंचे स्टेशन पे पौँचिया है देख सकते हो मैं शाहराओ यह देख को मेरे को मैं इंजन के ऊपर इंजन वह गुआओध तना मतलब की इंचन पत constitutional कर आट मैं रहे है खड़ा उखर जाना पड़े यह देख सकते हो आप कैसे हम आप ट्रेन से उतर रहे हैं देख सकते हैं आप सामने इंजिन के अंदर से निकल रहे हैं लोग आप देख सकते हो हम स्टेशन पर उतर गए हैं और इंजिन जो था हमारा वह आपको दिखा देता हूं वह सामने लाइट जो जल रही है उस इंजिन के उपर से आये थे सभी लोगों के चैरे पर समाईल है क्योंकि एक बार उन्होंने बोल दिया था कि सुबह दो बजे वाली ट्रेन में ही आप वापस जा सकते हो मज़ा था फन रहा अच्छी जगह थी मज़ा आया बिलकुल वोटरफॉल तो नहीं देख पाए लेकिन इंजोई हो गया एडवेंचर कर लिया हमने अभी चलते हैं वापस काफी जदा लेट हो गया है तो आज की वीडियों बस इतना ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए बाई बाई